तो आप कबसे हैं राजनीती में? मैं राजनीती में स्टूड़न लाइफ से हूँ मैं अपनी इनुस्टी में प्रेजडेंट था ट्वाइस और जिस साल में इनुस्टी छोड़ रहा था तभी मुझे चरण सिंग जी ने बुलाया और चरण सिंग जी के तब 30 MLA छोड़ गये थे किस साल के बाद है? यह यह देट इस 1973 तो उन्होंने का असरकपाल देखो बेइमान मैंने पार्टी बनाई थी किसानों कि यह मुझे छोड़ दिये मेरा हाथ पकड़के उन्हें बड़ा एमोशनिल होके कहा कि तुम इस पार्टी को संभालो किसानों कि पार्टी है और किसी से बात मत करो अभी जाके मेरी मीटिंग है शाम को पांच बज़े जीम खाना में उससे पहले एनॉंस कर दो तुम मेरे साथ हो और किसी से मत मशुड़ा जैसे उन्होंनों कहा था वैसे ही किया और नेक्स दे आ गया कि मैं उनके साथ हो ना सारी पार्टी में जी सौंग दी जरनल सेक्रेटी बना दिया उसके बाद मैंने मले लड़ाय तो मैं सब 20 साल की उमर में 74 में मले हो गया फिर राजसरभा का मेंबर हुआ दो बार लोग सभागा हुआ मिनिस्टर हुआ और अब गवर्नर हुआ तो तब से लड़ाई जगडा कुछ ना कुछ चलता रहता है बट होल टाइम पॉलिटिक्स में आ गया फिर प्रेक्षिस वागेरा नहीं कर पाया तो कैसे थे वो चरंशिंग जी वो अच्छे थे उनकी दिक्कत क्या थी कि उनको किसी भी तरह प्राइम मिनिस्टर बनने का एक सपना देखते थे तो उसमें उन्हों नहीं दरुदर किया होरो कल्चर इमांदार बहुत स्वीट आदमी थे पर ये मतलब हमारे जो पॉलिटिशन जे काफी लोगों को ये हो जाती है कि बस बनना ही बनना मतलब सब कुछ कॉंप्रमाइज करके बनना है मैं आपको कहरा हूँ आपकी पूरी जो स्टेंथ है जो किसी के पास नहीं है व बस हर हालत में ही मतलब काफी पॉलिटिशन ऐसे हो आजादी के फॉरण बात तो राजनीती एक तरह से करता भी था और लोग करते थे उसको उस तरह फिर ये प्रोफेशन हो गया और अब ये बिजनेस हो गया है आप जम्मू कश्मीर में जब थे मतलब बड़ा कॉम्प्लि कुछ भी कर सकते हैं और वहां के लोग ऐसा नहीं के इंपॉसिबिल है मैंने तो देखा मैंने उनको अपने साथ किया आपने अंदर से डीटेल से देखा सोल्यूशन वहां किस बेसिस पर आएगा इमीजेटली तो उनकी स्टेट हुड वापस करना चाहिए उनको इतना 317 ही पुलिस रिवोल्ट कर जाएगी जब कैसा नहीं था पुलिस इतनी रही भारा सरकार के साथ के इद का महीना था एक एक सिपाही ने चुटी भी नहीं वांगी भी लाइन में रहे तो एक तो इस स्टेट हुड और इनका प्रॉमिस हुई है मिशाह का हाउस में उसको इमिजे और क्योंगी नहीं था पता नहीं मेरी बाततौहिब कया धीना वापस करा impacto चल तो राए सब ठीक कह छारी इंसरजेंसी वापस आगी है अब तो काफी घटना है तो जगह-जगह हो रही है राजयोरी में रोज होता है उपर कश्मी वैली में रोज कुछ ना कुछ होता आपके क्या राया उसके बारे में, पुल्वामा के बारे में, यह तो नहीं कहता है, इनोंने कराया, बट पुल्वामा में इनोंने उसको इग्नॉर किया और पुलिटिकल इस्तेमाल किया अपने लिए, चूपके उसमें इनकी स्पीचिस हैं, जिसमें कहता हैं, जिसमें कहता ह अगर मैंने का मैं जा रहा हूं तो मैं अपर में चला गया और एरपोर्ट में उस टाइम मुझे कम्रे में बंद कर दिया मुझे का कि देखे आप कमरे से नहीं नीकल सकते हैं मैंने का मतलब तो उधर वह सब शहीद आये थे वहां पर आर्मी के लोग थे ट्रदान मंतरी आ रह और फिर लड़के में वहां से निकला, तो मुझे लग रहा था कि एक पूरा वहां पे शो सा क्रियेट हो रहा है. हाँ, था ही, वो प्रधान मंत्री को शेनकर जाना चाहिए था. राजनाज सिंह आये थे, मैं था, हम लोगों ने श्रद्धान जली दी थी, प्रधान मंत्री को उसी दिन जाना चाहिए था. मगर मुझे उसमें क्या शॉक लगा, कि ऐसे लग रहा था कि एक कोई बड़ा इवेंट सा हो रहा है. और वहां पे प्रधान मंत्री आये हैं, और ये पूरा मतलब जैसे देश को दिखा रहे हैं, कि भाईया देखो, काफी डिस्टेस्टफुल सा था. जिस दिन ये हुआ, तो ये नेशनल कॉर्वेट पार्क में शूटिंग करा रहा था अबने. तो ये एविलेबिल मैंने तीन-चार बार कोशिश की मिला ही नहीं मुझे को. पांच ये शे बज़े इसका फोन है, अहां सत्पाल भाई क्या हुआ? मैं का हमारे इतने लोग मर गए हैं, और हमारी गलती से मुरें. तो बुलें नहीं नहीं, चुप रहना, भी कुछ नहीं बोलना इस पे. फिर एक घंटे बाद ये डोगाल जो मेरा क्लास फेलो रहा लो में मेरट में, तो इसका फोन आया, चुप पाल भाई आप बोल दी, मैं दो चैनल को बोल चुका था ये बाद, तो इनने का नहीं कुछ नहीं बोलना इस पे. मैं ठीक है, मैं समझा, कुछ जांच-वांच कराएंगे, उसको असर पड़ेगा, कुछ भी नहीं, तीसरे दिन इनका आगया कि पुल्वामा की शाहदत को याद रखो, अब हम बाला कोट करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे. और अभी तक उसमें कुछ नहीं हुआ है? पुल्वामा के शहीद जिस तरह हुए थे, इसलिए हुए है कि उन्होंने पांच एरक्राफ्ट मांगे थे, अगर वो मेरे से मांग लेते तो मैं इमिजेटली कर देता, मैं तो वहाँ स्टूडेंस जब जम जाते थे वरस में, उनको एरक्राफ्ट से, दिल्ली में एरक्रा है कि वह सडक से चलना बिल्कुल इंसिक्योर होता है, वह उनके उसमें नहीं है सिस्टम में, पांच जहाद वांगे थे उन्होंने, वह नहीं दिये, चार महीने तक लटकाए रख़े, तो चार महीने के लिए यह क्या होल्ड पे थे, होल्ड पे थे, मेरे सामने नहीं आई ह अगर मेरे सामने आई होती तो मैं उसमें कुछ करता. That was between CRP and Home Ministry. लेकिन ये थी कि अटेक हो सकता है. इसके अलावा वो जो गाड़ी टकराई थी, वो दस दिन से घूम रही थी, वहाँ पूरा, आप समझेए कि भरी हुई विस फोटक से. वो कैसे मतलब, इतना एक्स्प्लोसिव लिए, कैसे मतलब ऐसे घूम रही थी? सिस्टम नहीं था ठीक से. और जब मैं गया हूँ फिर पुल्वामा होने के बाद, तो जो दस किलोमेटर का स्टेच है, उसमें लगभग आठ दस लिंक रोड मिलती हैं. एक भी सेनिटाइज नहीं थी उस दिन. बलके हम तो जब अपनी पुलीस को भेजते थे, कश्मीर की, तो पूरी रोड पे सिविल ट्रेफिक बिल्कुल रोग देते थे. सेनिटाइज कर देते थे, तब भेजते थे. ना हाइवे सेनिटाइज था, ना वो लिंक रोड और लिंक रोड जहां हाइवे मिलती है, वहारी वाज यह है, कि वहाँ एक जिपसी खड़ी होनी चीए, जो उसे रोग देकर नहीं है, यह काफिला चला जा, CRP कर तब जाना. कुछ नहीं था, there was nothing like that. तो जब आप वहाँ गये, जैसे हम ऐसी घटनाओं में जाते हैं, तो जब हम कहीं पहले पहुंचते हैं, कोई, माइंड में कोई फीलिंग आती है, तो इसमें आपकी क्या फीलिंग आई थी, जब आप पहली बार वहाँ गयेंगे? आप मेरा है कीन करेंगे? I was in tears, और मैंने इसको फोन किया, मुझे नहीं मिला, जब पांच बजे मेरी बात हुई, तो मैंने का हमारी गल्ती से हुआ यह, तो बोला नहीं नहीं, इस पे आपको चुप रहना है, मैं चाहता था कि कुछ सर इसमें कटने चाहिए, जिनके जिम्मेबारी थी, कुछ भी नहीं हुआ, उसको इलक्षन के लिए यूज करना चाहते थे, कि यह पाकिस्तान ने किया, हमारे जवान मारे, और अब हम हराएंगे. भारत जोड़ो यात्रा में हम वहीं से निकले, एक्चली साइट से निकले, पुलवामा से, तो मुझे यह लग रहा था कि जो आपने बोला, कि ऐसी जगाँ पे, स्ट्रेटीजिक जगाँ पे इतना एक्स्प्लोसिव कहां से आ गया, कैसे आया, वो मेरे क्वेस्टिन, मेरे दिमाग में क्वेस्टिन था, सारा पाकिस्तान से आया था, पट इतना च्छे सा, तीन सो किलो, हाँ, यह बॉर्डर तो हमारा पोरस है, और यह इतना एक्स्प्लोसिव, इंडिजिनसली प्रोक्योर करते तो वो बात फैल जाती, यह दस बारा क्विंटल तो आया हुआ था, उसमें से गाड़ी पूरी भरी थी, एक्स्प्लोसिव से, और बताया मुझे जब मैं गया, कि साब, यह तो दस बारे दिन से घूम रही थी गाड़ी, जो गाड़ी चला रहा था, उसका भी मालिक का, दोनों का टेर्रिस रिकॉर्ड था, दोनों कई बार गिरफतार हो लिए थे, फिर चुट गे थे, फिर गिरफतार हुए थे, फिर चुट गे थे, उन पर कोई निगा नहीं थे, इंटेलिजिएंस एजेंसी की, यहां मेडिया में मतलब मैं देख रहा था, यहां पर इतना बड़ा काससेंस का मुद्धा है, बट अब आज कर बस इस्रेईल, इस्रेईल, इस्रेईल१ काससेंस को नहीं दिखा, मतलब जो हो अदानी हो चाए वो काससेंस हो, जो ज़रूरी बाते हैं, उसका कुछ नहीं होगा, मगर इस्रेयल हो, बॉलिवूड हो, क्रिकेट हो, उसको चलते जाएगा। अदानी तो आपने इसके चिपका दिया, वो तो छूटेगा निया, गाउं गाउं चलागे अदानी का, और लोग यह कहते हैं, अदानी के यहां इसी का रुक्या है, वो बीस हजार का आपने उठाय था, इतना बड़ा इंवेस्टमेंट कहां से आएगा। कली एक स्टोरी आई है, कि यह कोईले के प्राइस इंफलेट कर रहा है, वहां से इंडियोनीशा से कोईला नाओ में जाता है, और यहां पहुंचते उसकी प्राइस इंफलेट हो जाती है, और फिर लोगों को बिजली के लिए जादा रेट देना पड़ता है, मगर वो भी म अधीक हमद का केस हो गया रूसको दस दिन तक हेडलाइन है, मैंने जब मैंने वो देखा, मैंने अपनी बहन से कहा, कि यह जो आपने पुलवामा की बात की है, इसके कारण यह किया गया है, टोटल डिस्ट्रैक्ट करने के लिए, मैंने नोटिस किया, जब आपने पुलवा की बात की, तो यह सब डर गए थे, लेकिन अतीक हमद ने उसको दस दिन तक खतब कर दो, और शेडो कर दिया बलकुल, भारत जोड़ो यात्रा में मुझे एक बात समझ आई, कि कितना भी मीडिया पर कंट्रोल हो, अगर आदमी डाइरेक्ट जनता के पास जाता है, तो तो अगर आप जनता के पास जाते हैं, तो बहुत जल्दी जनता को बात समझ आजाते हैं, वो टाइम नहीं लगता, जनता तो अवेर है देश में, ऐसा नहीं उन्हें मालूम नहीं है, बट उन पर कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, कहां कहें, किसको कहें, उनके रिप्रेजेंट हो, बिरोक्रिसी हो, जो OBC वर्ग है, जो दलित वर्ग है, जो ट्राइबल वर्ग है, उनका कोई रेप्रेजेंटेशन है, मतलब आप बिलीव नहीं कर सकते, अब मीडिया में, चाहे आप सबसे बड़े मीडिया हॉसे देख लीजिए, या सारे जो एंकर्स हैं, सारे रिपो अज़ादी की, तो मैं जब भी कमेटी बनाऊं, उसमें 48% अपर कास्ट आ जाते थे, नाम मांगूं तो भी वही आते थे, तो इस सिस्टम बन गया यहां का, इसको चेंज करने का आपकी राय क्या है? एक तो इसको कंपलसरी करना पड़ेगा, इतने परसेंट हो, जैसे नोक अच्छली इंस्टिटूशनल स्ट्रक्चर में हिंदुस्तान में, उसके डीटेल्स, OBC बर को भी नहीं मालूं, दलिट बर को भी नहीं मालूं, तो एक प्रकार से लाउड स्पीकर आन कर देते हैं, और इतना लाउड करते हैं कि कोई कुछ बोल नहीं सकता है, जैसे आपने पुलवामय की बात की, कास सेंसस की बात की, अधानी की बात की, बस मोधी जी लाउड स्पीकर आन कर देते हैं, और जितना चिलना ना चाओ चिलनाओ कुछ नहीं होता, कुछ दिन पहले मैं दिली में तीन-चार घंटे बढ़ईयों के साथ काम किया, तो वो मुझे बता रह हमारा, मेहनत हमारी, मगर फल हमारा नहीं, और कितना गुना है, नहांस करके पैसा लेते हैं उसका, इनको तो कुछ मिलता नहीं गरीवों को, बहुत ही exploitative system है, तो अगर आप GST देखें, GST भी indirect tax है, उसमें छोटे वियापारी, किसान, मजदूर, वो टैक्स भरते हैं, किसान अंदूलन में तो आपने काफी कॉमेंट किया है, वो भी मतलब उनके घर में से पैसे निकालने का तरीका था, नहीं, वो तो इनका मैं बताता हूं, अगर आप नहीं हटा होगे इस बार, तो खेती को तो ये पूरी तरह खत, मनलब किसान छोड़ के भाग जाएगा, और ये कॉर्पोरेट को दे दें, इनका ये इरादा है, मैं तो खेती करता था, मेरे गाव में पूरी यूपी की सबसे बड़ी काश थी, एक हमारे चाचा थे, उनके पास धाई हजार बीगा जमीन थी, और आज मैं जाता हूं, तो सब लड़के शेहर में आ गए हैं, चुक करीदी से इलाके अगनी वीर, अगनी वीर में कौन इतने से अर्से के लिए अपनी जान देगा, कुई शने शने सब लोगों को, ये हर इंस्टिटूशन को पगड़के खतम करते हैं, इनके मतलब इमीजिटली ये, चाहे वो सेना हो, सरकार हो, बिरोक्रिसी हो, इलेक्शन क हाथ पड़ता है, वो अपने लोगों को बैठा के कुछ ना कुछ उल्टाऊ सकते हैं, उसके बिना आप कोई नोकरी नहीं पा सकते हैं, और सेंटल ये तो बिलकुल नहीं पा सकते हैं, जो इंटर कॉलिज के प्रिंसिपल होने लायक भी नहीं थे, वो वीसी लगे हो हैं सब मतलब इनका शिक्षा का सिस्टम नहीं रहा, माइंड कंट्रोल का सिस्टम बनाने की कुछ आपके मताबिक इंप्रूव्मेंट लाने का क्या तरीका है? लेकिए सबसे बेसिक सवाल है, कि किसान को उसकी फसल का दाम सही नहीं मिलता है, और उसके चलते वो हर साल गरीब होता जाता है, जो एक फसल का दाम पिछले साल था, खाड का और बाकी चीज़ों का जो दाम था, उसकी तुलना में इस साल में और फरक हो जाता है, तो उसकी पर्चेजिंग पावर हर साल कम होती चली जाती है और उसे पता नहीं चलता है यह उसकी पर्चेजिंग पावर कम होती है उसको एहसासी नहीं पता भी नहीं चलता है तो वह तुम मैंने देखा जब पॉबिक मीटिंग से बताते हैं तो हम पता यह नहीं था फूर नहीं तो पता यहाँ नहीं तुम गई ऑवी सुनकर लगता है फिर समझाता हूँ, बताओ, पिछले साल इतने गन्ने में कितना सामान खरीते थे, इस साल कितना खरीते हो, तो सब से पहले है, कि जो पैरिटी यह है, MSP, MSP, इसको लागू करना चाहिए, MSP में यह नहीं कि सरकार सारी फसलों का MSP दे, लेकिन MSP करने से बाजार गिरेगा नहीं, और MSP है इसलिए कि बाजार एक खास जो आपने दाम ते किया उससे नीचे गिरेगा, तो सरकार इंटर्वीन करेगी, और यह पंडी जी के जमाने स है, कि हम इंटर्वीन करेंगे और खरील लेंगे, तो MSP का लागू होना बहुत जरूरी है, और MSP पे इन्होंने किसानों से धोका किया, जब किसान कानून वापस लिए तो कहा था हम MSP करेंगे, और आज तक नहीं किया, वो क्यों नहीं किया, चूंकि अडानी ने बड़े- ना दिये, फसलें एक दाम पे खरीद ली, अगले सान उनके दाम बढ़ जाएंगे, वो बेचेगा, MSP होगा तो किसान इनको सस्ते दाम पे नहीं देगा, तो MSP का होना सबसे ज़्यादा जरूरी है, फिर जो उसके लिए आप खाद, बिजली, पानी, जो भी सरकार देती है उसके दामों पे कंट्रोल करना पड़ेगा, वो बेताहशा नहों, ताकि वो जो मैंने बताया, जो फर्क रहता है, खरीद बेच का वो नहों जो आप कह रहे थे, यह जो अदानी जी हैं, इन्होंने पूरा जो स्टोरिज का इंफरस्ट्रक्चर है, अपने हाथों में ले लिया है, इसका एफेक्ट मैंने जम्हू कश्मीर में देखा, इसका एफेक्ट हिमाचल में दिखता है, अलग-अलग स्टेट्स में, हर्याना पन्जाब में, हर्याना में तो पानी-पत में बड़े-बड़े कोदाम बना दिया है, तो पूरा मतलब इस जो स्टोरिज का इंफरस्ट्रक्चर ही, यह कैप्चر कर लिया है, तो पर जब भी यह प्राइस को मतलब ओपर नीचे कर सकते हैं, तो यह किसानों को मतलब नुक् सरकारों के पास जो किसान का जो स्टोरिज की केपिबिलिटी होती है उसके बारे में सरकारें जादा नहीं सोचती है उस जादा नहीं विल्कुल नहीं सोचती है अब नौर्थीस में भी थे हां मेगाले मेगाले वो मुझे पनिश्मेंट पोस्टिंग दी गई ती गोवा के ब सब जगे पांस तबाले किये इन्होंने मेरे जिस सरकारी कमचारी के करते हैं तो नॉर्थ इस्ट बैठर था हमां बारह जिले थे गोवा में दो जिले थे और मेगाले बहुत अच्छी जगह है कोई जगड़े टंटे की नहीं है रिलाक्स लोगें का जी रिलाक्स अच्छे ल नहीं चीफ इन्स्टर जा नहीं सकता कुछ कर नहीं सकता लेकिन उसको अभी तक घटआ नहीं रहें यह जम्मु कश्मीर का भी ऐसे ही पारोग करते हैं पंजब का भी एसे प्रेक करते हैं मैं जो आपको आप कैरे बिल्कुल स़ही है मौहां कोई च्थरोल नहीं था पूरी सब जगे ये कुछ ना कुछ मतलब अपना करते रहते हैं, और छे महीने की बात है, मैं लिखके दे रहा हूँ, बिल्कुल नहीं आएंगे पावर में, नहीं अगर जमीन पे जाएं तो बहुत नफरत है लोगों, बहुत शदीद, पूछिये मतावत, मुझे लगता है कि हिंद हिंदूइजम के एक्सप्रेशन है, दोनों एक विजन है हिंदूइजम का, एक अहिंसा का, एक भाईचारे का, और दूसरा जो RSS का, जिसको मैं डिस्टॉर्टिद विजन कहता हूँ, वो नफरत का, हिंसा का, तो इस इस फाइट के बारे में आप क्या सोचना है कि हिंदू अगरिस्तान कंट्री के तौर पे तभी सर्वाइब करेगा, जब वो लिबरल हिंदूइजम के रास्ते पिछलेगा, जो गांधी का बिजन है, गांधी ने ऐसे ही नहीं कहा था, गांधी ने इस देश को जितना समझा था, किसी नहीं समझा था, गांगां गए थे, जगे ज उकड़े हो जाएगा दरवाइस, और ये कोई राजनेतिक बात नहीं है, मुल्क के अस्तित्व के लिए ज़रूरी है, कि हम मिल जूल के रहें, एक दूसरे के साथ रहें, जगड़ा ना करें, जगड़ा होगा तो मुल्क ही नहीं रहेगा, हाँ, बिल्कुल, मुल्क का जब सजेशन, राय क्या हैं? भाई ये, अब ये राजनेतिक लड़ाई नहीं है, अब ये आइडियोलोजिकल लड़ाई है, वो क्रिस्टिलाइजेशन इतना हो नहीं रहे है? ये, हिंदुस्तान का आदमी जो पॉलिटिक्स में एक्टिव है, वो राजनीती तक और अपने तक एक्टिव है, वो एक तो पहले तो देश के भारे में उस तरह नहीं सोचता, जैसे सोचना चाहिए, और वो जो ब्रॉडर इशूस हैं, उन पे राय नहीं बनाता है, राय जाहिर नहीं करता है, उस पे खड़ा नहीं होता है, तो वो हम पोलिटिकल लोगों करना पढ़ेगा. और इसमें ये भी है कि जो जैसे मैंने कहा कि इनफोर्मेशन का सिस्टम जो है, आसानी से राय बनाने भी नहीं देता है, वो डिस्ट्रैक करता रहता है. उसमें आपकी बात तो आएगी नहीं, जो दूसरी बात है वो आएगी, और लेकिन एक अच्छी चीज होई है, कि लोगों ने टीवी देखना बंद कर दिया, भरोसा चला गया है, इस वक्त हम लोगों की एकी स्टेंथ है, that is social media, हम लोगों की बात social media से फैलती है, ये उसको भी रोकने के system ढ दून रहें, कैसे रोका जाए, वो अभी नहीं हुआ है, लेकिन वो हमारी strength है, जो printed media है, electronic है, इस सब को इन्होंने control कर दिया, one-sided कर दिया, लेकिन अच्छी बात है कि लोग भी उसको समझ गया है, तो इनकी बात को यकीन नहीं करते हैं, कहतें नहीं, ये तो गड़बड़ उसे नहीं रोक सकते हैं, मगर जो ही है आपकी strength, जो central मेरा account है, उसको तो पका रोकते हैं, मेरा YouTube account को तो पूरा दवा रखते हैं, मेरा भी कुछ नहीं है, कहीं कुछ नहीं आता है, लेकिन जो हम लोगों के पक्ष में बात बोलते हैं, वो फैलती है, मैंने देखा है, कि जब मैंने पार्लमेंट में अदानी की speech दी, तो सबसे पहले TV off कर दिया, उसके बाद मुझे पार्लमेंट से निकाल दिया, और फिर special session की बात हुई, उसके बाद special session के अंदर भारत या इंडिया का discussion की बात हुई, और फिर end में women's bill की बात हुई, और women's bill भी वैसा कि वो 10 सा की का जो है, चाए वो पुलवामा हो, women's bill हो, डिस्ट्रैक करने का इनका बहुत effective तरीका है, दो तीन चीज़े हैं प्रदान मंतरी की, एक तो ये किसी भी चीज़ को वो बना देता है, event, छोटे छोटी चीज़ का और उसका अपने पक्ष में इस्तेमाल कर लेते हैं, women's bill का इस नहीं किया, ओरतों को कुछ मिल नहीं रहा है, और एसास ये करा दिया, पता नहीं कितना बड़ा काम कर दिया, पतलब शोट बहुत grand show होता है, जैसे वो parliament की building, नई building में जा रहे थे, तो constitution को हाथ में पगड़के, पूरा मतलब, रावा, नई building वाला, इसकी कोई ज़रू नहीं थी, पर उनको पथर लगवाना था, कि मैंने भी बनवाई थी एक parliament, लेकिन वो हर चीज़ को उसी तरह से बहुत megalovania की तरह करते हैं, जैसे पुराना house है, उसमें अगर आप expansion करना जाते हैं, तो central hall में आप लोकसभा डाल दीजे, लोकसभा में आप राजे सभा डाल और अगर आपको central hall चाहिए, तो NXC में central hall कर लेते हैं, तो problem ही नहीं थी, बट, problem create करके, show करके, पूरा वतलब, इससे देश को काफी नुकसान होता है, क्योंकि में इस चीज़ लोग इसको समझ रहे हैं, लोग ना समझें तो दिक्कत है, लोग हर चीज समझ रहे हैं, मैं तो बिल्कुल नीचे तक जाता हूँ, वो सब बोल रहे हैं इस चीज़ को, किसाब इसको करना वरना कुछ नहीं है, यह सही करता रहता है, और actually जब मैं इनके भाशन सुनता हूँ, और इनकी जो policies देखता हूँ, तो actually depth नहीं है, detail में नहीं जाते हैं, ज़रूरत नहीं है, क्रूमेंट नहीं करना, कोई चेंज नहीं करनी है, सिर्फ राज करना जीशे बोलते हैं, बहुत क्रूड लेंग्विज में साड़ा राज है, राज करना है, that's all, और वो उस तरह से जो जवाब देही जनता के लिए होती, वो महसूस भी नहीं करते हैं, आपने काफी और वामा के बारे में बोला, आपने जो अदानी के बारे में बोला, तो फिर आपको धंकाया गया, CBI इंक्वाइरिंग कर आएगी, सब शुरू हो गया, पूरा इंका सिस्टम चालू हो गया, आप हैरत करेंगे, ये कानून है कि जो शिकायत करता है, उसको सजा नहीं दी ज मैंने का भे तुम कुछ कर लो, मेरा कुछ नहीं विगाड सकते, मैं तो फकीर हूं, मेरे बेना कुछ है, तो तंग आगे वो, लेकिन करना पड़ा फिर ये ही कहते थे लास्टम साब, नोकरी कर रहे हैं, मुझे भी ये ही कहते थे, कि भही आप छोड़िये, मतलब हमें दब करेमन शुरू हो जाता है उन पर, नहीं करेंगे मेरे पर तो करते रहते हैं, जादे दिक्कत नहीं, आपको कोई फरक नहीं पड़ता, थेंक यू, बहुत अच्छा लगा, थेंक यू, बहुत अच्छा लगा, थेंक यू.